ये ट्वीट इसी वर्ष के मार्च के महीने का है और ये नज़ारा भी इसी साल के मार्च के महीने का, जब न्यूजीलैंड में कुछ Sikh the Kashmir files movie को बैन करने की मांग कर रहे थे। अब ये नज़ारा गौर से देखिए, ये नज़ारा Afghanistan का है, जहां सिखों के पवित्र स्थल गुरुद्वारे में बम विस्फोट किया गया और बाद में ये कहा गया, पर्चे चिपकाए गए कि अफगानी सिख या तो मुसलमान बने या Afghanistan छोड़ दे। अब इन दोनों नज़ारों का आपसी संबंध क्या है? दरअसल ये जो सिखों को मुसलमान बनाने के पोस्टर अब Afghanistan में लगे हैं, ये पोस्टर भारत में कश्मीर घाटी में करीब 30-32 साल पहले कश्मीरी पंडितों के घरों के दरवाजे पर लग चुके हैं, जिनमें लिखा था या तो मुस्लिम बन जाओ या कश्मीर छोड़ दो। दोनों पोस्टर भले ही अलग-अलग जगह लगे हो, अलग-अलग सालों में लगे हो, लेकिन समानता तो एक ही है। एक ही पोस्टर कश्मीर में हिंदुओं और सिखों को मुसलमान बन जाने की धमकी दे रहा था और दूसरा पोस्टर आज Afghanistan में सिखों को मुसलमान बन जाने की धमकी दे रहा है। नतीजा फिलहाल Afghanistan के अंदर डेढ़ सौ से अधिक Afghan सिख हैं जो भारत आने के लिए visa का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ये सिख समुदाय के लोग अपनी आजीविका छोड़ने और काबुल में अपनी दुकानें बेचने के लिए तैयार बैठे हैं। इनकी रातों की नींद हराम है और भारत आने के लिए दिन गिन रहे हैं। लेकिन शायद अब सिखों का वो पीपीएल संगठन जो कश्मीर फाइल्स को बैन करने की बात कर रहा था, वो दिखाई नहीं दे रहा है। इस पर आज हम पूरी चर्चा करेंगे, थोड़ा सा इतिहास खोदेंगे, ये पता करेंगे कि जब आतंक का कोई मजहब नहीं होता तो फिर आतंकी पैगंबर के कथित अपमान का बदला लेने के लिए गुरुद्वारों में क्यों बम फोड़ रहे हैं, किसी अफगानी सिख सविंदर सिंह की हत्या क्यों कर रहे हैं। और ये कोई एक बार की गाथा नहीं है। शांति का एक कथित संदेश देने वाले, पैगंबर की शिक्षाओं पर चलने वाले इन लोगों ने साल 2018 में एक आत्मघाती बम हमलावर ने जलालाबाद शहर में सिख लोगों की सभा पर आत्मघाती बम हमला किया था। साल 2020 में भी एक और गुरुद्वारे पर हमला किया गया था। साल 2018 में जलालाबाद में जब हमला हुआ तब वहाँ लगभग 1500 सिख थे। तब कुछ लौट आए थे, बाकी 2020 के हमले के बाद सिखों ने Afghanistan छोड़ दिया था। पिछले साल जब तालिबान यहाँ सत्ता में आया तो यहाँ मुश्किल से 300 से कम सिख बचे थे, उनमें से भी काफ़ी भारत चले आए थे। अब यह संख्या घटकर लगभग 150 रह गई थी। अब ये भी भारत सरकार से अपील कर रहे हैं कि वो उन्हें visa दे, क्योंकि वो वहाँ नहीं रहना चाहते। रहे भी कैसे? इससे पहले उनके सभी ऐतिहासिक गुरुद्वारों को मिटा दिया गया था। अब अंत में एक बचा था, उसे भी नेस्तानाबूद कर दिया गया।
अब ये मानकर चलिए कि इन डेढ़ सौ सिखों की वतन वापसी के बाद Afghanistan बिल्कुल सिख विहीन हो जाएगा। वो Afghanistan जहां उनके पूर्वज रहा करते थे, राज किया करते थे, उनका जन्म हुआ था, वो वहां पले बढ़े और आज अंत में वो मुल्क छोड़कर भारत आने के लिए एक एक पल का इंतजार कर रहे हैं। कह रहे हैं हमें यहाँ जो भी बचे रह गए वो इसलिए क्योंकि हमारे पास visa नहीं है, वरना कोई यहाँ रहना नहीं चाहता। जो आज हुआ वो कल भी होगा और बार बार होगा। अब सवाल ये नहीं है कि मजहबी आतंकी ऐसा क्यों कर रहे हैं, वो ऐसा करेंगे क्योंकि उनकी शिक्षाओं में ऐसा है, उन्हें सिखाया जाता है कि उन्हें छोड़कर सब काफिर है। तो अब सवाल बन जाता है कि शाहीन बाग में जो लोग, जो सिख वहाँ प्रदर्शनकारियों के लिए भोजन का इंतजाम करने के लिए अपनी दुकान फ्लैट तक बेच रहे थे, वो आज कहाँ हैं? वो जिन्होंने वो भोजन किया वो आज अपने तालिबानी भाइयों से इतना कहने की हिम्मत नहीं रखते कि भाई इनका गुरुद्वारा मत उड़ाओ, ये तो हमें अपना मकान तक बेचकर खिला गए। कोई जमीयत, कोई ओवैसी, कोई आरफा खानम, कोई हामिद अंसारी, कोई नसरुद्दीन शाह, एक शब्द तो बोल दे। एक बार कह देते कि इन लोगों ने हमें शाहीन बाग में बिरयानी खिलाई थी, लेकिन सब मौन है। और मौन का एक ही कारण है और वो ये है कि गुरुद्वारा काफिर धर्म की आस्था का स्थल था। आतंकवादी स्वयं कहते हैं कि वे इस्लाम की पुस्तक के आधार पर कार्य कर रहे हैं, मुसलमान छोड़कर उनके लिए सब काफिर है। चाहे आप बिरयानी खिलाओ या रमजान में दावत दो या गोल टोपी लगाकर खूब गले मिलो, न्यूजीलैंड में कश्मीर फाइल्स का कितना भी विरोध करो, फिर भी आप काफिर है, उनके सगे नहीं हो सकते। इसका एक छोटा सा उदाहरण है साल 2004 का सऊदी अरब का शहर खोबर। यहाँ 22 लोगों की मौत हुई थी, उन्हें मारा गया था और भगदड़ में बचकर निकलने वाले लोगों ने बताया था कि किस प्रकार आतंकवादियों ने किसी भी हद तक आश्वासन दिया था कि वे केवल गैर मुसलमानों यानी काफिरों को ही मारेंगे। हाजेम अल्दामेन जॉर्डन का मुसलमान था। दो आतंकवादियों ने उनका दरवाजा खटखटाया और पूछा कि वो मुसलमान है या ईसाई। मुसलमान सुनने के बाद हमलावरों ने उन्हें अपने कमरे में रहने को कहा, क्योंकि उनका उद्देश्य सिर्फ अन्य मतों के लोगों को कत्ल करना था। अब्दुल सलाम हकावती एक लेबनानी अधिकारी था। गोलियों की आवाज़ सुनकर उसका पूरा परिवार ऊपर सीढ़ियों पर छुप गया था। आतंकवादी आए, उसकी दीवार पर कुरान की आयतें देखकर बोले, यार ये तो मुसलमान का घर है। जब भारी हथियारों से लैस आतंकवादी सीढ़ियों के ऊपर चढ़े तो अल हकावती ने भी उन्हें अस्सलाम वालेकुम कहकर अपनी पहचान को और साफ कर दिया। ये पहली बार नहीं है कि इस्लाम के मानने वालों ने काफिरों को निशाना बनाया हो। साल 2000 में मलेशिया में जिहादियों ने जानबूझकर गैर मुसलमान बंधकों को मार डाला था और शेष दो मुसलमानों को छोड़ दिया था। साल 2002 में पाकिस्तान के पुलिस प्रमुख ने भी माना था कि आतंकवादियों ने 15 मिनट तक ईसाइयों को अलग छांट कर अलग किया, मुसलमानों को अलग किया और ईसाइयों को मौत देने की ठानी। हत्यारों ने ईसाइयों को मुसलमान से अलग किया और प्रत्येक को कुरान की एक आयत पढ़ने को कहा, जो नहीं पढ़ सके गोली मार दी गई। ढाका हमले में आयत सुनाने वाले को ही जिंदा छोड़ा गया था और कहते हैं आतंक का कोई मजहब नहीं होता।
बहरहाल भारत हो या बांग्लादेश, अरब हो या Afghanistan, लक्ष्य एक ही है, काफिर को मारना और भगा देना। चाहे वो ईरान में पारसी हो, अरब में यहूदी हो, इराक में यजीदी हो, कश्मीर में हिंदू या सिख हो, Afghanistan में हिंदू या सिख हो, इनका लक्ष्य एक ही है और वो है काफिर का सफाया। अब जैसे ही ये डेढ़ सौ अंतिम बचे सिख वापिस आएंगे तो समझना कि महाभारत का गंधार बाद में बौद्ध, हिंदू और सिखों का मूल स्थान भी काफिर विहीन हो जाएगा। यही अंतिम और छुपा हुआ लक्ष्य है। चाहे आप भाईचारे के कितने भी गीत गा लीजिए, फ्लैट बेचकर बिरयानी खिला लीजिए, ईश्वर अल्लाह तेरे नाम के कितने भी जाप कर लीजिए, बाकी का ज्ञान डेढ़ सौ लौट कर आने वाले अफगानी सिख खुद दे देंगे।